और सिरे सिग्रामपूर चलेंगे जहां मंत्रप्रदेश क्राबिनेट के फैसलों की जानकारी देते वे मंत्री पहलात पतेल बालिकाओं के द्वारा मार्सल आर्ट का पतलसन और सकाराप का पुरुष भागेदारी पर चर्चा यह उसका चौथा बिंदू होगा साइबर सेकुर्टी एक बड़ी चुनोती है इसलिए सोसल मीडिया सेकुर्टी पर प्रसिक्षण होगा कि मैं डिडर हूँ इस स्लोगन के साथ बालिकाओं का द्रस्टी कौन सोसल मीडिया केम्पेंड के द्वारा पूरे राज्जी में चलाया जाएगा सक्ति संबाद समस्त्त थानों से जो हमारी महला सुरक्षा कर्भी है वो ऐसे इस थानों पर जहां पर कुछ शखन आबादी हो या गतिविधिया हो वहां पर वो बाकाइदा इस पूरे सब्ताय में अपने प्रदस्टन को वहां पर जाली रखेंगी साघर में एक इंव्र सेग मीट जो शेतरी इंवर सेट मीट मानिय मुख्वंधी जीन रिकिये पूरे राजज़ में लगाता आ नहीं जव्र नहां पर अरन्न जागे पर होई गधार पर हों यह है वह उसमें 3200 से अधिक प्रतिभागियों ने भाग लिया है दस राज्यों से प्रतिभागी यहां पर आये थे रीजनल इंजस्टिक अंगलब सागर में 96 एकाईयों के आसे पत्रों जिसमें 240 एकड़ भूमी आविंटित की गई है जिसमें 1560 करोड से अधिक की पूर्जी निवेश और 5900 से अधिक व्यक्तियों के रोजगार की सम्भावना है लगवग 23188 करोड के निवेश तस्ताव इस समिट्रे संग में प्राप्त हुए है आगामी दिनों में हैजराबाद का रोड सो 16 अक्टूबर को होगा बोपाल में माइनिंग कंक्लेफ 16, 17 और 18 अक्टूबर को है और दीवाज की रीजनल इंडिस्टेमेंट 23 अक्टूबर को होगी हमारा जो साथ्पा बिंदू है वो मद्यप्रदेश में बोर्योजगारी दर पर हम गौरवार में थे हैं मद्यप्रदेश सरकार और मुझे लगता है कि कई बार इस पर हम विचार करते हैं लेकर सायद हमारी जानकारियों का अभाव होता है हम गौरवार में थे हैं आज कि बारत सरकार ने जो बेरोजगारी का आकड़ा देश के सामने रखा है उसमें सबसे ज़्यादा बेरोजगारी केरल राज्य में है और केंदर सासर्थ प्रदेश में लक्षदीप में है केरल में बेरोजगारी दर 29.9 प्रिसत है और केंडर सासत लक्षदीप में 36.2 प्रिसत है और जो दाश्टी इस्तर पर इसका वह सत है वो 10.2 प्रिसत है लेकिन मद्र प्रदेश सबसे नीचे कुल 2.6 प्रिसत बेरोजगारी दर के साथ हमने जो सफलता जद की जिए आज हम सब के लिए आज के दिन को मैं मानता हूं कि यह आकड़ा हम सब को गौर्वान दिक करता है इस बात के लिए भी मैं मान्नी मुक्मंदिरी का अफ़ारी करीरे लाड़ी बेना योजना की अंतरगत अक्टूबर माय 2024 की रासी 1574 करोड़ अभी सिंगल क्लेक्ष से आज के ही दिन डाली जा रही है सामाज सुरक्षा पेंसर 332 करोड़ आज भी सिंगल क्लेक्ष से जा रही है प्रजान वंतिजी उज्वला योजना अंतरगत समस्त एल पीजी गेस करेक्षन दाली भूटाओं अथा गैर पीए मुझवला योजना सेडी की लाड़ी बेना लावार्तियों को जून 2024 की जो गैप की रासी 28 करोड़ वो भी आज सिंगल क्लेक्ष से डाली जा रही है विजन डाकूमेंट के लिए जो वानि मुक्वंतिजी ने कहा है कि एक वर्स के भीतक जो भी काम जिनके छेत्रों में जिलों में हुए है उसका विजन डाकूमेंट के साथ उसका जनता के सामने तस्तुत करें ताकि हमारी इस काम करने की गतिका जनता गनादन वो पता हो सके आज हमारे नए मुख्य सच्चियों की उपस्तिती में पहली केबिट की बेटक थी उन्नीस सो नवासी देच के आईएस तो वारत सरकार्ण भी बढ़े महतुकुन पदों पर रहे हैं राज्य के तमाम विभागों को उन्नाय समाला है उनकी आज पहली केबिट मंति बस्ति थी मानि मुख्यमत जी सह्त मंति परसति नहीं को सुटामनाय दी एं और हमारी पूर्ब मुख्य सच्चियों जिनने 10 माए तक इस राज्य में मुख्य सच्चियों के तौर पर टाम किया ह उनके प्रदेवी आवहार व्यक्ति किया गया है उनकी प्रशक के बारा आज विर्यंग्रा रानी दुर्गवती की जन्म जन्ती के दिन जो हमारी एक महत्यपून योजना है उसका नाम रानी दुर्गवती जी के नाम से स्रीयन प्रोताहन योजना इसमें प्रती हेक्टियर 4900 रोपे की अत्रतरासी खिसान को दी जाएगी और इसका लख़वा बढ़ाने का फैसला भी कोई लक्ष है कोई एक लाख हेक्टियर तक पहुचाने का आज फैसला किया है इसमें कोदो खुट्की और रागी जैसी चीजे पुट्पादन के महत्तों को बढ़ाने के लिए इस योजना में दिया है लेकिन ये मिराणना रानी जर्गवती के नाम पर स्री अन्न प्रोतान योशना है दूसरा मद्यप्रदेश में जो हमारा मिलिट का जो पुत्पादन है वो लगातार बढ़ रहा है और मद्यप्रदेश तो उसे अपना अफल स्थान पर आपने किया है सहिकार्ता विभाग में मद्यप्रदेश एक बात के लिए और जाना जाता है कि हम जीरो प्रतिस्टों व्याज की धर पर किसान को कर्द देने का काम करते हैं और इस बात का भी आज मंत्री परसर ने आज ही के दिन फैसला किया है कि हम इसी योजना को जारी रखेंगे और इसमें एक अंस भरसर कार देती है और एक अंस मद्यप्रदेश सरकार देती है और इस बात के लिए भी मैं माननी मुक्मादी जी को धन्वाद देता हूँ कि बीरांगना दुरुगावती जी जो सदय वो किसानों के हिर्थ में अपना सोचती थी और किसानों से पूछ कर फसर चकर का भी निदारन करती थी ऐसे उनके इस्थान पर वेटतर इस महती योसना को फिर से जीरू पुछ सद्वियाज में किसान को रिड़ देने कर जो उनने फैसला किया है उनके प्रतिवी में अपना आवाब बेद करता हूँ पिछला वर्ग कता अल्पसंध्य कल्यान विभाग हमारे गोश्णा पत्र में हमने तमाम अल्पसंध्य कर अन्य समाजों के बोड़ बनाने की बाद कही थी और उसी के तहट अभी 20-25 दिन पहले मानी मुक्वंदिजी ने जैन समाज के लोगों को जो आश्वसंध्य दिया था इतने कम समय में उसको पूरा किया है यह हमारे गोश्णा पत्र का बुद्धा भी था जिसमें एक अध्यक्ष होंगे और दो सदस्य होंगे उनके आफिसका और उनके मानदे का प्रवंदिभी इसमें है और साथ में यह भी मुक्वंदिजी ने गोश्णा किये तो कि जैन सम आई तो दो वर्स दिगम्बर जहन समाज स्कात यह का गारीकाल होगा यह मातोपूल है कि अ गम की मिलोग स्वास्त एवन चिकष्ऩा शिक्षाव आध है नरश सिंगृ महायमें हमारी दो सेढ़ी यह थी पहले मत्रप्र्देस सद्कार ने चिकर्सा बिवाद को और सिख्छा बिवाद को एक ही मंद्रय कर लिया एक मंद्रृय बना दिया ता अब फिर से इसम McDereye सब्सक्राइब उसमें 606 संद्वाजिति ताकि सास्की महाविध्याल है थी इन दोनों का डेजिनेशन सास्की महाविध्याल ही कर दिया गया है ताकि एक प्रकार से उनको संबूर किया जा सके हंत में हमारे जो दमोज के लोगों में वैसे तो राची के लिए भी ये बहुत महत्वपूर है कि दमोज जिले में एक हवाई पट्टी है जिसका राजस्तों का जो टायम था जीश का वो समाप्त हो गया और अब वो मंद्रपूर्देश सर्कार की संपत्ती है आज सैधानतिक सहमती हमारे क्याप्टेट ने मंजूर किये कि हम उसे उन्नत करके हवाई पट्टी बनाएंगे इस बात के लिए मैं माननी मुक्तमंद्री जी को दिन्रपात जेता हूँ दूसरा रानी दुर्गावती संग्रा ने मदन मेल किले के चारो तर जो पहाड़ी है उसको भगर रूप से बनाने का फैसला मत्यपते सरकार ने किया है साथ में चूकी सारी चीज़े उसमें जुड़ जाएं उसके और भी विस्तार तरीके से विचार हो इसमें माननी मुक्तमंद्री की अध्यक्स्ता में एक समीती बनी है ताकि सारी बातों को उसमें दिया जा सके उसमें हमारे इस्थानीय मन्त्री मानी स्री राखेश स्रीश जी अमारे जन्जातीय मन्त्री मानी अभिजय शाहिजी मेरा उसमें मेरा भी नाम है और यहां परेटर मंती धर्मेंदिस जोदी जी यह समित्थी के सिदर्स होंगे और यह समित्थी यह करेगी कि बास्तों में उस उतने रंबे चोड़े छेत्र में किस प्रकार से डबलब्मेंट हो ताकि वी रांगना, रानी, दुर्गावती जी के कुन साथ तमाम देक्तत्यों को निखारा जा सके चाहिए वो नयाय से जुड़ा हो, चाहिए वो जलप्रबंदन से हो, चाहिए उनकी इस बात प्लेए मानी मुख्वदी जी के तेक्सना में इस समयधी का नर्मान किया है ताकि वो जल्दी इस बात को आगे बढ़ाकर उसको पर्विता और दिप्रिता प्रदान कर सके मैं अपनी बात यही जमात करता हूं अब इत्पूशना दिपूश सकते हैं अजिए का अजिए का अजिए हैं और फॉश्टा को सब्सक्राइब में बात इस बनाई देगा अधन्माद दे इस तक स्वेमती बनी है जब वो बन जाएंगी तो उसके बाद आपको इस वडूल पतर जाएगा कि कौन उसके रहेगा आज का दिन तो पूरी तरह से बीडामना रानी दुर्गाबतिंजी के लिए समर्कत है और इतनी जितने वी योजना है या जितना हम कर सकते थे हमने आज इस रत्रा के सुर्ण के चड़ों में अर्कत किये और जो हमारे जन्परिश्य के लोकर ने माना कि हवाई पट्टी के उ उसको सद्धान देख सहमती उनने दिये तो मुझे लगता है कि ये और प्रेटन की दश्टी से जो रानी दुर्गाबतिंजी के इस पूरे छेत्र में होना है उसके लिए बाकाइदा एक रोडमेप है और धन्नवाज सबको कर दो